नीट की परिशा से वंचीत रहे गए सेगावा विकास खंट के नौ छातर शात्राओं के जीला कलेक्टर अनुगरभ पी के निर्देश पर एम एन करेल सेगाव पहुचकर परिशा परभारी बीएमो सेगाव पहुचकर परिशा परभारी बीएओ मोहनलाल वर्मा सायक परभारी संदीब कापड़नीज और तीन शिक्षकों बसंचालकों के बयान दर्ज़ किये गए वहीं छातरा, संजना नागराज और पालकों ने बताया कि घटना के एक सत्ता बीच जाने के बाद भी परभारी थोज कारेवाई क्यों नहीं की गई वहीं बयान दर्ज़ करने आए, HDM स्री कनेल ने बताया कि जिला कलेक्टर महोदे द्वारा मुझे नीट की परिस्थ पंचित रहने वाले विध्यारतियों और इसे संबंदित कर्मचारियों के बयान दर्ज़ कर लिए अब इसकी रिपोर्ट में जिला कलेक्टर को सूपूंगा वहीं चात्रों के भाईष से को लेकर प्रशासन चिंती थे इसलिए कलेक्टर महोदे द्वारा विध्यारतियों से मुलाकत करने आगे पड़ाई जारे रखने की संबंदी विशायों पर सच्चा करते हुए जिला कि इनके संबंदी हर संबाव मजद की जाए जिससे इनका भविश्य से खवी खराब नहों सेगावाद संजय जैसल की रिपोर्ट कि उसके क्या हो कि क्लेक्टर मोहदे द्वारा मुझे जो नव बच्चे छूट गए हैं चार सेंटर में परिक्षा से वन्चित रेगे नेट परिक्षा में उसकी जाँच मुझे सो भी गई थी उससे संबंद में चाँच के लिए हूँ जो नोडल अधिकारी परिक्षा के और जो बस में जो गए थे इसर्स उनके भी कतन लिये हैं अब जो बस तो इसकी पाई जाएगी उसके रिपोर्ट क्लेकर मोदे पर्स्क्रों कि अधिक नोग बच्चे चुटे इंका फिर क्या होगा अमगी जो पालो को पर बता जा रहा है कि उनका भुष्षा ही खराब हो गया कि क्लेक्टर महँदया ने उस वोच बुलाये थे उनको उसा कि आप कहा परती होना चाहते हैं तो उन्हें किसी ने किहाए कि हम फिर से परिक्षा देंगे तयारी करके किसी ने ख़य कि क्या परक्षाह वहाँ से कि आप कि नोग बच्चें और उनका पेरंट्स को जो हम बुला के चर्चा भी किये हैं जिसका गलती है उसकी एडियम की अद्धिक्स्ता में इंक्वाइरी टीम गटित किये गए हैं जैसे रिपोर्ट जमा करेंगे उसके इसाफ से करवाई होगी साथ साथ में हमने यह किया है बच्चों से यह पूचे थे वह आगे जाके हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुले